और अब आपको सीधे ले चलते हैं प्रधान तेर नाइन मोदी बंगाल की जनता को संबुद्धत कर रहे हैं आज पूजा पंडाल का इनाउग्रेशन भी कर रहे हैं देखे और उनका सुभेच चबार्त सुनाए हम लोगों को हम लोग अपेक्शा कर रहे हैं प्रधान मंतिजी को पहले हम लोग शंक, उलू और शाक के द्वारा स्वागत करेंगे हम बोलेंगे सब को प्लीज शंक बजाएए कर दो कर रहे हैं झाल झाल आमादेर मानों नियो मधान मुंची तार परिकल्पनार प्रती ती प्रकल्पे शुचिन्दितो प्रयोग देश बाश्चिके प्रती दीन प्रती मुर्ते शाम्रिध्धो कर्छे भोविश्वतेव कर्वे देवी दुर्गार काचे तार सूर्षास्थो एबंग दिरगायू कामो ना कोड़ी जोए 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 बहुत बहुत शुक्रिया प्रधान मुंची माननिया स्री नरेंडर मोधी जी को आज हमारे बीच आने के लिए हमारे बीच बाबुल शुप्रियोदा भी है तो हम चाहेंगे अगर बाबुल दा है और प्रधान मंटी जी है और इतना ऐसा शुब अपसर में रविंडरनात जी हमारे साथ ना हो तो कुछ अधुरा रह जाता है इसलिए हम चाहेंगे बाबुल दा अगर कोई रविंडर शुप्रियोगीत हम लोगों को और प्रधान मंटी जी को भी सुनाएं तो प्रधान मंटी जी को मेरा नमस्कार आज के सुवा अफसर पर वो मेरे साथ हमारे साथ रहें बंगाल के साथ रहें इनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद जगोत जुडे उदार शुरे आनोंदो गान बाजे शिगान कबे गोभीर रवे बाजी बेहिया माजे जगोत जुडे उदार शुरे आनोंदो गान बाजे बाताशो जलो आकाशो आलो शबारे कबे बाशी बोभालो ख्रिदयो शबा जुडिया तारा बोशी बेनाना शाजे जगोत जुडे उदार शुरे आनोंदो गान बाजे नय उन्न दूटी मेलीले कबे फरानों हबे खुशी जे पथो दिया चोलिया जाभो शबारे जाभो तुशी रोए छो तुमी एक अथा कबे जीवन माजे शहो जोहबे आपनी कबे तुमारी नाम धोनी बे शबो काजे जगोत जुडे उदार शुरे आनोंदो गान बाजे जगोत जुडे उदार शुरे आनोंदो गान बाजे नमस्कार और एक धुन्यवाद बाबुल्रा दुर्गापुजा के इस शुभ अप्शर पर बिंगॉल बीजेपी परिवार के तरफ से आपको स्वागत करती हो सर शुभो शारोद्यार प्रिती और शुभेच्चा अब बिना कोई समय गवाए मैं भारत की जसे श्री प्रधान मंत्री माननिय श्री नरेंड्रमदीजी से बिनम्र आग्रह करती हों कि वे महाशिष्टी के शुभ अपसर पर बंगाल के जनता को तुर्गापुजा का अपना सुभेच्चा संदेश दे जोड़दार तालियो से माननिय प्रधान मंत्री जी का स्वागत करें प्रत्में आपना देर शकल ले जनाए श्री सी दुर्गा पुजो आसन्य श्री सी काली पुजो एबं दिपावलिर प्रिती अतिरेक सुभेच्चा और अभिनंदर बांगलार एई पवित्र भूमी ते दुर्गा पुजो और शोविये आपना देर सकलेर मद्दे आस्ते पेरे आज आमी नीजी के धन्यो माने करी शे पस्चिम बंगल के मेरे भाई और बहनों आज भक्ती की शक्ती ऐसी है कि ऐसा लग रहा है जैसे मैं दिल्ली में नहीं लेकिन आज मैं बंगल में आपके बीच उपस्तित हूँ बंगल के मादूर्गा के भक्तों ने मेरे स्वजनों ने मुझे बुलाया है मुझे इस्वा अवसर से जुड़ने का बहुत बड़ा सौभागी मिला है जब आस्था अप्रमपार हो मादूर्गा का अशिरवाद हो तो स्थान, स्थिती, परिस्थिती से आगे बढ़कर पूरा देश ही एक प्रकार से बंगाल मय हो जाता है बंगाल हो जाता है ऐसी कोई जगा नहीं जहां इन दिनों गराम बंगला और शोर बंगला के रंग और मादूर्गा के नवरूप की जलक न दिखाई देती हो दूर्गा पजा का पर्व भारत की एकता का पर्व भी है भारत की पूरनता का भी पर्व है बंगाल की दुर्गापुजा भारत की स्प्रूनता को एक नई चमक देती है नई रंग देती है नई श्रंगार देती है ये बंगाल की जागरुत चेतरा का बंगाल की अध्यात्मिक्ता का बंगाल की अईतिहासिक्ता का प्रभाव है पवित्र सस्थी के इस पुन्य अवसर पर मैं बंगाल की पवित्र पुन्य भूमी आज आदर पुर्वक नमन करता हूँ बंगाल की भूमी से निकले महाल व्यक्तित्वों ने जब जैसी आविशक्ता पड़ी सस्त्रव और सास्त्र से त्याग और तपस्या से मा भारती की सेवा की है बंगाल की माटी को अपने माथे से लगा कर जिनोंने पूरी मानवता को दिशा दिखाएगी उनसी नाम प्रश्ण परमाउस स्वामी विवेखानन चैतन्य महाप्रभू श्री अर्विंदो बाबा लोकनात श्री ठाकुर अनुकुल चंद्र मा आननमाई ऐसे अंगिनत अंगिनत रुशी परमपड़ा के वहानु भावो को महर्शियों को तपस्वियों को आज मैं आदर पूरवक नमन करता हूँ जिनोंने बंगाली नहीं पूरे देश के समस्कारों को गड़ा उन गुरुदेव रविनराजी टागोर बंकिम चंद्रजी चट्वपध है शरत चंद्रजी चट्वपध है को भी मैं आदर पूरवक प्रणाम करता हूँ जिनोंने भारतिय समाज को नई राह दिखाई नई चेतना जगाई उन इश्वर चंद्र विद्या सागर, राजा राम महन राय, गुरुचंद्र ठाकूर, हरीचंद ठाकूर, पंचानन बर्मा का नाम लेते हुए ही एक नई चेतना जगती है आज अउसर हैं उन सब के सामने ससीष जुकाने का, जिनोंने भारत के स्वतंत्रता आंदोलन को जीवन्त किया, नई उर्जा से भर दिया ऐसे नेताजी सुभाच्चंद्र बोश, शामा प्रुसाद मुखर जी, शहीत खुदराम बोश, शहीत प्रफुल चाकी, मास्टर दा सुर्य सेन, बागा जतीन को हम सब आज नमन करते हैं, जिनोंने मा भारत की सेवा में अपना जीवन लगा दिया ऐसी मा शार्दा, मातंगिनी हाजरा, रानी राश्मनी, प्रितिलता वादेदार, सरला देवी चोदरानी, कामिनी राय को आज प्रणाम करने का एप पल है जिनोंने विज्ञान के खेत्र में भारत का भारत का पर्चम पूरी दुनिया में लह राया ऐसे जगदिश्चंद्र बोस, सत्तेंद्रनाद बोस, आचारिय प्रफुल चंद्र राय आज जब विज्ञान का यूग उनको हर पलियाद करता है, मैं भी आज उन महानुभावों को नमन करता हूँ आज के भारत को गढ़ने में, समारने में, बंगाल का इतना बड़ा योगदान है इतने सारे नाम है, कि शाम हो जाएगी, लेकिन नाम खत्म नहीं होंगे कला संगी जगत की ही बात करे तो, काजी नजरुल इसलाम, सत्यजीत रे, रुत्वी गटक, मरनाल सेन, सुचित्रा सेन, उत्तम कुमार कितने ही नाम है, जिनोंने पूरी दुनिया में भारत का नाम रोशन किया है वैसे बहुत से लोगों को ये भी पता नहीं होगा, कि दुरगा स्वरूप, मा भारती की जो तश्वीर, आज करोडों भारतियों के दिल में बसी हैं, वो तश्वीर भी सबसे पहले, बंगाल में, अबनिंद्रनाथ टेगोर जी ने बनाई थी, बंगाल के लोगों में एक ऐसी आत्मशक्ति हैं, जिसके कारण वे हर छेत्र में आगे बढ़कर उपलिपदिया पाते हैं, बंगाल के लोगों ने देश को प्रगती के मार्क पर आगे बढ़ाया है, आज भी बढ़ा रहे हैं, और ये मेरा विश्वास है, कि बविश्व में भी बंगाल के लोग, देश का गौरव इसी तरह बढ़ाते रहेंगे, अभी इस कारके में उपस्तित, आप सब भी बंगाल के विकास में अपना योगदान दे रहे हैं, आज के पावन दिन मैं सभी का स्मरन करता हूँ, अथा सक्तियों से भर्यू ही बंगाल की जनता को मैं आदरपूरवक नमन करता हूँ, साथियों, इस बार हम सभी कोरोना के संकट के बीच दुर्गा पुजा मना रहे हैं, मा दुर्गा के भक्त, पंडालों के आयोजकों सब ने इस बार अध्व्यूत सैयम दिखाया है, संक्या पर भले असर पड़ा हो, लेकिन बव्यता वही है, दिव्यता वही है, आयोजन भले ही सिमित है, लेकिन उत्सव का रंग, उल्लास, आनन, असिमित है, यही तो बंगाल की पहचान है, यही तो बंगाल की चेतना है, यही तो असली बंगाल है हाँ मेरा आपसे यह आगरत जरूर है कि मा दुरगा के पूजा के साथ ही आप दोगज की दुरी मास्क पहनने और अन्य नियमों का पालन भी पूरी निष्ठा से करें साथियों बंगाल में उमा एलो घरे की सनातन परंपरा रही है दुरगा पुजा के पारम में बोधन समहरों में मा का पारंपारिक आहवान भी इसी परंपरा का विधान है यहाँ दुरगा को अपनी बेटी भी मानते है बेटी की तरह घर में उनका स्वागत करते है यह दर्शन इस्वरिय सत्ता से हमारा संतान और मा का यह रिस्ता यही हमारे आध्यात्मिक और सामाजिक चिंतन का मुल्भुत आधार है इसलिए हमें सभी बेटियों को दुरगा की तरह सम्मान करने की सिख दी जाती है नवरात्र में उनकी पूजा की जाती है और मा दुरगा की पूजातो शाक्षार शक्ति की साधना है हमारी मा दुरगा दारिद्र दूख भय हारिनी कही जाती है दुरगती नाशिनी कही जाती है अर्थात वो दुखों को दरिद्रता को दुरगती को दूर करती है इसलिए दुर्गा पुजा तभी पुरी होती है जब हम किसी के दुख को दूर करते हैं किसी गरीब की मदद करते हैं साथियों महिसा सुर का वद करने के लिए माता का एक आउशी परियाप्त था लेकिन इस कारे के लिए सभी दैविये शक्तियों को संगटित हो गई थी वैसे ही नारी शक्ति हमेशा हमेशा से भी सभी चुनोतियों को परास करने की ताकत रखती है ऐसे में ये सभी का दाईप्व है कि संगटित रुप से सभी उनके साथ खड़े हो भारतिय जनता पार्टि के विचार यही है संसकार यही है और संकल्प भी यही है इसलिए देश में आज महिलाओं के ससक्ति करण का भी अभियान तेज गती से जारी है चाहे जन दन योजना के तहट बाईस करोड महिलाओं के बैंक खाते खोलना हो या फिर मुद्रा योजना के तहट करोडों महिलाओं को आसान रुण देना चाहे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान हो या फिर तीन तलाग के खिलाब कानून चाहे गरबावस्ता के दोरान मुक्त चेकप की सुविदा हो या फिर पोशन अभियान चाहे स्वच भारत के तहट घरों में सवचाले का निर्मान हो या फिर रसोई में धुएं से आजादी चाहे नाइट सिप में काम करने के अधिकार हो या फिर मैटनिटी लीव को बारा हफते से बढ़ा कर 26 हफते करना चाहे गहरी खदानों में भी काम करने की स्विकृती हो या फिर सेना में पर्मेनेंट कमिशन देश की नारी शक्ती को ससक्त करने के लिए निरंतर काम किया जा रहा है महलाओं की सुरक्षा को लेकर भी सरकार सजग है रेप की सजा से जुड़े कानूनों को बहुत सक्त किया गया है दुराचार करने वालों को मृत्यु दंड तक का प्रावधान हुआ है भारत ने जो नया संकल पर लिया है आत्म निर्भर भारत के जिन अभियान पर हम निकले हैं उसमें भी नारी शक्ती की बहुत बड़ी भूमी का है साथियों मैं बोले नात की नगरी काशी का सांसद हूँ काशी में माद दुर्गा माता अनपूर्णा के रूप में मिराती है मा के रूप में दुर्गाजी को हमेशां ये चिन्ता भी रहती कि उनकी कोई संतान भूख ही न रहे कोई गरीब न रहे बांगला में कहते हैं आमार संतान जेनो थाके दूदे भाते मा दुर्गा का ये आशिरवात कभी पूरा होगा जब हमारा किसान आत्म निर्भर बने हमारा स्रमिक आत्म निर्भर बने हमारा देश आत्म निर्भर बने आत्म निर्भर भारत के इसी संकल्प से हमें सोनार बांगला के संकल्प को पूरा करना है हमें याद रखना है ये बंगाल की ही पवित्र धर्ती थी जिसने मायर देवा मोटा का पोड़ माथाय तुले नेरे भाई का गीत दिया था ये बंगाल की ही धर्ती थी जिसने आजहादी के आंदोनन में स्वदेशी को एक संकल्प बनाने का काम किया था बंगाल की ही धर्ती से गुरुदेव रमिर्णा टेगोर और मंकिम चंद्र चेटर जी ने आत्मंदिर बर किसान और आत्मंदिर बर जीवन का संदेश दिया था गुरुदेव ने लिखा था बांगलार माटी बांगलार जौल बांगलार बायू बांगलार फॉल पुन्य होग पुन्य होग हे भोगवार्ण इसलिए 21 सदी में आत्म निर्वर भारत का ये नया संकल भी बंगाल की धर्ती से ही मजबूत होगा हमान बंगाल के गौरों को बंगाल के उद्यम और बंगाल के उद्योग को यहां की समुरुद्धी और संपनता को नई उचाईयों पर पहुँचाना है साथियों बंगाल के तेज विकास के लिए बंगाल के लोगों को मुलभुत सुविदाय पहुचाने के लिए निरंतर काम हो रहा है प्रदान मंत्री आवास योजना के तहट बंगाल में करीब करीब 30 लाग गरीबों के लिए घर बनाए जा चुके हैं उजवला योजना के तहट करीब करीब 90 लाग गरीब महिलाओं को मुप्त गैस कनेक्शन दिये गए हैं प्रदान मंत्री जंदन योजना के जरिये बंगाल के लगबग 4 करोड गरीबों के बैंक खाते खुले गए हैं इतना ही नहीं जल जीवन मिशन योजना के जरिये बंगाल के लगबग 4 लाग गरों में पाइप से साब पानी पहुचाना के काम हुआ है बंगाल के इंफरस्ट्रक्टर के लिए कनेक्टिविटी सुधाने के लिए भी लगातार काम हो रहा है कोलकाता में इस्ट वेस मेट्रो कोरीडोर परियोजना के लिए भी साड़े आठ हजार करोड रुपे मंजूर किये गए है नेपाल भारत और मंगला देश के बीच संपर्क बढ़ाने के लिए सैक्डो करोड रुपे की लागत से सड़क परियोजना पर कार्य चल रहा है नेशनल हाइवेज हो वाटर वेज हो या फिर गाउं गाउं तक ब्राउड बेंड कनेक्टिविटी हमारी कोशिज है कि बंगाल के आम जन के जीवन से मुष्टिले कम हो उनका जीवन आसान बने साथियों भाजपा की केंद्र सरकार ने पुर्वोदय का मंत्र अपनाया है जहां सुर्योदय हम देखते हैं पहला उसी दिशा का पुर्वोदय पुर्वी भारत के विकास के लिए निरंतर फैसले लिए हैं पुर्वोदय के इस मिशन में पस्चिम मंगाल को महत्वपूर भूमी का निभानी है मुझे भरोसा है कि पुर्वोदय का केंद्र बनकर पस्चिम मंगाल जल्द ही एक नई दिशा की तरफ बढ़ेगा हमारे सास्त्रों में कहा गया है या देवी सर्व भूतेशु सक्ति रुपेण संस्तिता हर्थाथ हर जन में माद बुर्गाही शक्ति रुप से थीत है हमें इसी भावना से पूरी ताकत से काम करना है जन जन तक पहुँचना है हमारे सास्त्रों का कथन है या देवी सर्व भूतेशु शांती रुपेण संस्तिता हर्थाथ माद बुर्गाही जन जन में शांती रुप से स्थीत है इसलिए हमें शांती, प्रेम, भाय चारे की भावना से देश की एकता के लिए काम करना है हमारे सास्त्रों का मंत्र है या देवी सर्व भूतेशु दयार रुपेण संस्तिता हर्थाथ माद बुर्गाही प्राणियों में दया के रुप में विराज दी है इसलिए हमें हिंसा के खिलाब अहिंसा से जीत हासिल करनी है हमारी भावना है कि या देवी सर्व भूतेशु लक्ष्मी रुपेण संस्तिता यानि कि माद बुर्गाही सभी के साथ लक्ष्मी रुप में रहती है इसलिए हमें सबके सुक के लिए सबके विकास के लिए काम करना है हमें सबका साथ सबका विकास सबका विस्वास इस मंत्र को लेकर आगे बढ़ना है मुझे पूरा भरोसा है कि आप सबका ये तप ये त्याग ये सादना जल्द ही फली भूत होंगे परिशे से मा दुर्गाओ मा कालिर काछे प्रार्थना कोरी जेनो प्रती बोचोर आमरा एई भावे माए सेबाओ पूजो करो कोरे जेते पारी मा देशेरो जातीर उन्नती कलपे आमा देर आशिरवाद कोरू एई काम ना कोरूए वैसे बंगला भाषा में इतनी मिठास है मुझे मालूम है कि उच्चारण में कुछ नू कुछ कमी रही जाती है लेकिन फूर भी बंगला बोलने के मोँ से मैं खुद को रोक नहीं पाया हूँ तुर्टियों के लिए छमा के साथ ही मैं माद दुर्गा के इस पवित्र पावन नवरात्री के पर्वपर सर जुका कर पढ़ाम करते हुए पुरे राश के कल्यान के लिए आप सब के साथ प्रास्णा में जूडने का गर्वान उभव करते हुए मैं मेरी वानी को विराम देता हूँ एक बार फिर आप सभी को बहुत बहुत शुक्त कामना है जै माद दुर्गा जै मा काली अभी आपने देखा प्रधाम तरी नायन बोधी बंगाल की जनता को संबुद्ध करतने के साथ साथ पूरे देश को भी संबुद्ध कर रहे थे बता रहे थे कि सरकार की योजनाएं क्या क्या है कैसे पुरवत्तर राज्यों और खास करके बंगाल की इसमें एक एहम भूमिका है साथ ही मा दुर्गा की सुटी के साथ उन्होंने इस बात पर भी काफी जोड़ दिया कि कैसे दुर्गा पूजा तरसल हमारी भारती संस्क्रित का एक एहम हिस्सा है मा दुर्गा पतीते हैं महिला शक्ती की और कैसे आज पूरा हिंदुस्तान महिला शक्ती को श्रक्षत करने के लिए और उसे उचित स्थान देने के लिए लगतार काम कर रहा है कोशिश है कर रहा है उन्होंने तमाम सरकार की योजनाओं को भी एक बार फिर गिनवाया जो खास करके बंगाल की जनता के लिए उपलब्द है नबे लाख महिलाओं को जोला स्कीम से फाइदा पहुँचा है जंधन योजनाओं से चाल करोड़ों के खाते में पैसे पहुँचे है इन तमाम मुद्दों पर प्रधामतिन नैंद मोदी ने अपने विचार बंगाल की जनता के साथ आज साजा किये जब पंडाल के इनाउगरेशन पर प्रधानमतिन पूरे देश को और उसके साथ-साथ बंगाल की जनता को संबोतित कर रहे थे प्रधानमतिन नैंद मोदी ने बिहार जाने से पहले बंगाल के 78 हरुआ है